तो और तो मेरे भाई लोग तो कैसे हो यार उमीद करता हूँ बढ़िया होगे तो आचुके एक और नए इंट्रस्टिंग वीडियो लेकर है और आज की वीडियो में हम बात करने वाला है आईकू 9 SE के डीटेल कैमरा रिव्यू के बारे में तो इस वाली वीडियो को बिना स्किप कि हूँ है एंड तक जरूर देखते हैं आपको कैमरे के बारे में जितने भी डाउट है सारा कुछ इस वाली वीडियो के अंदर क्लियर होने वाला है तो जो Vivo के smartphone के अंदर आपको typical camera के अंदर जो भी सारे features देखने के लिए मिलते हैं वो सारे features इस वाले device के अंदर भी आपको देखने के लिए मिलते हैं बात कर रहे हमें इस वाले device के camera sensors के बारे में तो इस वाले device के अंदर आपको main 48MP का Sony IMX598 वाला sensor देखने के लिए मिल जाता है उसी के साथ आपको 13MP का ultra wide angle camera मिल जाता है जो कि Samsung का sensor है और इससे आप macro photos को भी click कर सकते हो और सबसे नीचे में आपको 2MP का depth sensor देखने के लिए मिल जाता है उसी के साथ आपको front में Samsung के sensor वाला 16MP का camera देखने के लिए मिल जाता है अभी आपको जो camera के samples देखने के लिए मिल रहे है वो इस वाले device के 48MP camera से click किये गए हैं इस वाले device के main camera से आप काफी अच्छी तरीके से photos को click कर सकते हो यहाँ पर आपको काफी तगडी quality देखने के लिए मिल जाती है इवन अगर आप portrait lens से photos click करते हो तो इसमें भी आपको कोई भी कमी देखने के लिए नहीं मिलने वाली है काफी सारे लोगों को यह वाला भी doubt होगा कि update के बाद इस वाले device के camera quality को downgrade किया होगा लेकिन इस वाले device के अंदर आपको update के बाद भी वैसी quality देखने के लिए मिलती है जैसे कि आपको पहले देखने के लिए मिलती थी अभी जो आपको display के उपर camera samples देखने के लिए मिल रहे है वो ultra wide से सीधा 10x zoom तक photos को click किया गया है तो इन वाली photos को देखके आपको clear हो जागा कि आपको 10x zoom तक कैसी quality देखने के लिए मिलती है इस वाले device के अंदर आप 5x तक zoom करोगे तो आपको काफी अच्छी quality की photos देखने के लिए मिल जाती है लेकिन उसके बाद अगर आप 10x तक photos को click करते हो तो वहाँ पे आपको इतने अच्छी quality की photos देखने के लिए नहीं मिलती है अभी जो आपको photos देखने के लिए मिल रही है वो without night mode और night mode on करने के बाद photos को click किया गया है तो आपको कैसी quality देखने के लिए मिल रही है वो आप खुद judge कर सकते हो इस वाले device के अंदर night mode को on करने के बाद आपको काफी तगडी quality की photos देखने के लिए मिल जाती है अभी जो आपको display के उपर camera samples देखने के लिए मिल रहे है वो इस वाले device के macro length से click किये गए हैं तो इस वाले device के अंदर आपको decent level का macro camera देखने के लिए मिल जाएगा जिससे आप ठीक ठाक photos को click कर सकते हो अब बात करते हैं इस वाले device के video recording के बारे में इस वाले वीडियो को record किया गया है 1080p और 60fps में और यहाँ पे EIS और OIS दोनों को off करके इस वाले वीडियो को record किया गया है और अब जो आप वीडियो को देख रहे हो造 इस वाली वीडियो को EIS on करके 1080p में 60fps पे इस वाली वीडियो को record किया गया है तो आप quality का अंदधा सकते हो और अब आप जिस वाली वीडियो को देख रहे हो है focus की बात करते हैं यहाँ पर आपको ज़्यादा slow भी देखने के लिए नहीं मिलता है यहाँ पर आपको decent quality का focus देखने के लिए मिल जाता है अभी जो आपको samples देखने के लिए मिल रहे है वो इस वाले device के macro lens से वीडियो को record किया गया है तो आप quality को देख सकता हो कि आपको इ इसी quality देखने के लिए मिलने वाली है front camera के अंदर भी आपको कोई भी कमी देखने के लिए नहीं मिलने वाले यहाँ पे भी आपको portrait source भी काफी अच्छी quality के देखने के लिए मिलते हैं यहाँ पे भी आपको इस detection वगेरा में भी कोई भी कमी देखने के लिए नहीं मिलने वाली है आप normally photos को click करते हो बाद में उस वाली photos को जो edit करते हो तो आपको इस वाले device के अंदर raw photography का भी option देखने के लिए मिल जाता है जिससे आप काफी थगडी quality की photos उठा सकते हो तो बस भाई लोग फिलल वी आप में कमेंट करके जरूर से बताना हम मिलते हैं ऐसी और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक जय हिंद वंदे मातरम